हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे issue of debentures. Issue of debentures में स्टार्टिंग का पूरा का पूरा शेयर्स की तरह सेम होता है। जिस तरह शेयर्स में हम लोग पैसा लेते थे एप्लीकेशन अलॉटमेंट कॉल का, उसी तरह डिबेंचर्स में भी हम लोग एप्लीकेशन अलॉटमेंट कॉल करके पैसा लेते हैं। जिस तरह शेयर्स में हम लोग पहले प्रोस्पेक्टस इशू करते थे, फिर पब्लिक अप्लाई करता था, तो वो लोग को एप्लीकेशन का पैसा देना पड़ता था, उसी तरह डिबेंचर्स में भी देना पड़ता है। शेयर्स भी हम लोग पार पे इशू कर सकते थे, प्रीमियम पे इशू कर सकते थे। डिबेंचर्स भी पार पे इशू होता है, प्रीमियम पे इशू होता है और डिबेंचर डिस्काउंट पे भी इशू हो सकता है। शेयर्स में हम लोग पढ़े थे अंडर सब्सक्रिप्शन और ओवर सब्सक्रिप्शन। डिबेंचर्स में भी अंडर सब्सक्रिप्शन ओवर सब्सक्रिप्शन होता है। जिस तरह से ओवर सब्सक्रिप्शन के टाइम में प्रोराटा होता था, डिबेंचर्स में भी प्रोराटा होता है। शेयर्स में कॉल्स इन एरियर्स होता था, कॉल्स इन एडवांस होता था, डिबेंचर्स में भी calls in arrear calls in advance होता है, लेकिन डिबेंचर कभी फॉरफिट नहीं होता है। तो एक क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। देखो लिखता है X limited issue 2015% debentures of 100 each at par payable as follows. Application में पच्चीस रुपये, अलॉटमेंट में पच्चीस रुपये और कॉल में पचास रुपये। तो डिबेंचर इशू किए हैं, एप्लीकेशन में पच्चीस, अलॉटमेंट में पच्चीस और कॉल में पचास रुपया। कंपनी इशू करना चाहती है दो हज़ार डिबेंचर, पंद्रह परसेंट डिबेंचर, ये पंद्रह परसेंट जो है ना, ये रेट ऑफ इंटरेस्ट है, इससे आपको कोई लेना देना नहीं है। सिर्फ जर्नल करते समय इसको भी हम लोग प्रीफिक्स कर देते हैं। लिखता है application were receive for three thousand debentures, दो हज़ार डिबेंचर इशू करना था, तीन हज़ार एप्लीकेशन आ गया, यानी ये ओवर सब्सक्रिप्शन का क्वेश्चन है। Application for sixteen hundred debentures were accepted in full, application for six hundred debentures were allotted only four hundred debentures and the rest rejected. तो जैसे प्रोराटा में हम लोग टेबल शेयर्स में बनाते थे, वैसे यहाँ टेबल बनाएंगे। सोलह सौ एप्लीकेशन को सोलह सौ शेयर अलॉट किए, छः सौ को चार सौ अलॉट किए और आठ सौ जो बचा उसको रिफंड किए। तो छः सौ को चार सौ दिए तो दो सौ एडजस्ट होगा और आठ सौ को रिफंड कर दिए तो उसका पैसा वापस चला जाएगा। टोटल एप्लीकेशन आया तीन हज़ार, तो एप्लीकेशन मनी आया तीन हज़ार इंटू पच्चीस। तो पहला एंट्री होगा bank account debit to fifteen percent debenture application. वहाँ शेयर एप्लीकेशन लिखते थे, यहाँ डिबेंचर एप्लीकेशन लिखेंगे और जो परसेंटेज रेट ऑफ इंटरेस्ट का दिया रहेगा वो यहाँ आगे लगा देंगे। तो bank to fifteen percent debenture application, तीन हज़ार एप्लीकेशन का पच्चीस रुपया करके आया सेवेंटी फाइव थाउजेंड। फिर fifteen percent debenture application to fifteen percent debentures, वहाँ लिखते थे share application to share capital, यहाँ लिखते हैं डिबेंचर एप्लीकेशन टू डिबेंचर्स और जो परसेंटेज होगा वो आगे लगा देना। जो एक्सेस एप्लीकेशन आया था, जो एडजस्ट हो रहा था, वो हम लोग अलॉटमेंट में एडजस्ट करते हैं, तो यहाँ लिखेंगे to fifteen percent debenture allotment और जो रिफंड करना उसको लिखते हैं टू बैंक। तो आया है सेवेंटी फाइव थाउजेंड, कैपिटल में जाएगा two thousand into twenty five यानी फिफ्टी थाउजेंड, एडजस्ट हो रहा है two hundred into twenty five यानी फाइव थाउजेंड और जो रिफंड होगा आठ सौ इंटू पच्चीस यानी कि बीस हज़ार रुपया। फिर अलॉटमेंट मांगेंगे तो fifteen percent debenture allotment to fifteen percent debentures, दो हज़ार डिबेंचर का पच्चीस रुपया करके अलॉटमेंट का मांगे, पहले से पाँच हज़ार जमा है तो फोर्टी फाइव थाउजेंड मिलेगा। फिर कॉल का पैसा मांगेंगे दो हज़ार डिबेंचर का पचास रुपया करके, एंट्री होगा fifteen percent debenture call to fifteen percent debentures, लेकिन यहाँ लिख रहा है एक बंदा पैसा नहीं दिया, हंड्रेड डिबेंचर्स का एरियर हो गया। तो वैसे ही कॉल्स इन एरियर लिखेंगे, bank account debit calls in arrear account debit to fifteen percent debenture call account. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में, लिखता बालाजी लिमिटेड इशू किया दस हज़ार थर्टीन परसेंट डिबेंचर सौ रुपया वाला, एप्लीकेशन में बीस रुपया, अलॉटमेंट में तीस रुपया, कॉल में पचास रुपया लेंगे। लेकिन यहाँ पर खास बात क्या है, देखो लिखता है all the debentures were applied, यहाँ कोई ओवर सब्सक्रिप्शन नहीं है। लेकिन Ajay the holder of three hundred debenture paid the entire amount on his holding on allotment, यानी अजय जो है तीन सौ डिबेंचर पे एडवांस दे दिया कॉल का पैसा, whereas Vijay the holder of two hundred debenture failed to pay the allotment and call money. तो एप्लीकेशन में बीस, अलॉटमेंट में तीस और कॉल में पचास रुपया, टोटल हम लोग के पास दस हज़ार डिबेंचर है। तो bank account debit to thirteen percent debenture application, दस हज़ार डिबेंचर का बीस रुपया करके हो गया दो लाख। फिर thirteen percent debenture application to thirteen percent debentures, फिर अलॉटमेंट मांगेंगे तो thirteen percent debenture allotment to thirteen percent debentures तीन लाख रुपया। अब रिसीव करेंगे, यहाँ एक डिबेंचर होल्डर नहीं दे पाया दो सौ डिबेंचर का, तो वो हो गया कॉल्स इन एरियर्स, और एक डिबेंचर होल्डर एडवांस दे दिया तो उसको लिखेंगे कॉल्स इन एडवांस। यहाँ पे तीन सौ डिबेंचर का कॉल का पैसा भी एडवांस में मिल गया। तो एंट्री होगा bank account debit calls in arrear account debit to thirteen percent debenture allotment. Thirteen percent debenture allotment का तीन लाख मिलना चाहिए था, जबकि विजय दो सौ डिबेंचर का नहीं दिया छः हज़ार रुपया, और अजय जो है कॉल का पैसा एडवांस कर दिया। अब कॉल मांगेंगे तो thirteen percent debenture call to thirteen percent debenture पाँच लाख मांगे, पाँच लाख में पंद्रह हज़ार तो इसका एडवांस था तो वो तो देगा नहीं, उसको डेबिट करके कैंसिल करेंगे। तो bank account debit calls in advance account debit, calls in arrear भी है विजय का दो सौ डिबेंचर पे टू डिबेंचर कॉल अकाउंट, पाँच लाख रुपया मांगे, अजय तो देगा नहीं और विजय का एरियर हो गया, टोटल हो गया चार लाख पचहत्तर हज़ार बैंक में। तो जैसे शेयर्स में हम लोग एरियर और एडवांस पढ़े थे वैसे ही सेम यहाँ पर भी होता है। अब इस क्वेश्चन में भी वैसा ही है, देखो लिखता कमल लिमिटेड इशू किया पाँच हज़ार बारह परसेंट डिबेंचर सौ रुपया वाला, एप्लीकेशन दस रुपया, अलॉटमेंट पंद्रह रुपया, फर्स्ट कॉल में तीस रुपया और सेकंड कॉल में पैंतालीस रुपया। A person who holds four hundred debenture paid the amount of first and second call with allotment. एक डिबेंचर होल्डर जिसके पास चार सौ डिबेंचर है वो फर्स्ट और सेकंड कॉल का पैसा अलॉटमेंट में एडवांस दे दिया, और दूसरा डिबेंचर होल्डर जिसके पास हंड्रेड डिबेंचर है वो अलॉटमेंट का पैसा नहीं दे पाया। तो एप्लीकेशन दस रुपये, अलॉटमेंट पंद्रह, फर्स्ट कॉल में तीस, सेकंड कॉल में पैंतालीस। Bank account debit to twelve percent debenture application, पाँच हज़ार डिबेंचर का दस रुपया करके पचास हज़ार मिला, इसको ट्रांसफर कर दिया डिबेंचर्स में। फिर अलॉटमेंट मांगेंगे पाँच हज़ार डिबेंचर का पंद्रह रुपया करके।
अब रिसीव करेंगे तो bank account debit, calls in arrears account debit. एक डिबेंचर होल्डर जिसके पास सौ डिबेंचर था वो अलॉटमेंट का पैसा नहीं दे पाया, अलॉटमेंट में पचहत्तर हज़ार मांगे, सौ डिबेंचर का पंद्रह रुपया करके एरियर हो गया पंद्रह सौ रुपया, और एक डिबेंचर होल्डर फर्स्ट और सेकंड कॉल का एडवांस दे दिया चार सौ डिबेंचर पे, तो चार सौ डिबेंचर का फर्स्ट कॉल और सेकंड कॉल का मिला के हो गया पचहत्तर रुपया, यानी थर्टी थाउजेंड उसका एडवांस आ गया, तो टोटल बैंक में आएगा one lakh three thousand five hundred. अब फर्स्ट कॉल मांगे तो twelve percent debenture, first call to twelve percent debentures, डेढ़ लाख रुपया मांगे, डेढ़ लाख रुपया मिलना चाहिए था, डेढ़ लाख में ये एडवांस जिसका था तीस हज़ार, इसमें फर्स्ट कॉल का भी एडवांस है, तो फर्स्ट कॉल वाला तीस रुपया करके जो एडवांस है बारह हज़ार रुपया, ये तो वो देगा नहीं क्योंकि इसका पहले से जमा है। और जिसका अलॉटमेंट में एरियर था वो अपना एरियर जो है फर्स्ट कॉल में चुका दिया। देखो यहाँ लिखा हुआ है, Another person who is holding 100 debenture failed to pay the allotment due amount due on allotment. He however pays this amount along with first call money. तो अलॉटमेंट में इसका एरियर हुआ था तो हम लोग डेबिट किए थे, अब वो पैसा कॉल्स के टाइम में, फर्स्ट कॉल के टाइम में वो दे दिया, तो उसके एरियर को हम लोग क्रेडिट करके कैंसिल कर देंगे। तो यहाँ देखो अलॉटमेंट में इसका एरियर डेबिट किए थे, अब यहाँ इसको क्रेडिट करके कैंसिल कर दिए, ठीक है। तो बैंक में जो बैलेंसिंग फिगर में अमाउंट आएगा one lakh thirty nine thousand five hundred. फिर फाइनल कॉल मांगे, फाइनल कॉल में भी वो डिबेंचर होल्डर जिसका एडवांस था वो नहीं देगा, तो चार सौ डिबेंचर का पैंतालीस रुपया करके एडवांस था, तो बैंक में आएगा टू लाख सेवन थाउजेंड। आज इतना रहने देते हैं, बाकी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे।